माननी राजिपाल महुदय के प्रती विशेश रूप से आभार्वेत करता हूं जुनोंने सोल्वी विदानसभा के प्रथम सत्र में अभी भाषन देते वे सरकार के विजन और मिशन को सामने रखा हम सब को कृतार्थ किया माननी महुदय ऐसी साथ दुनिया की पवित्रतम नगरियों में से एक नगरी अवंतिका है हमारा सोभागे ऐसी नगरी के हम इस राज्य के निवासी भी हो और मैं वहां से आता हूं जिसका कभी अंतनी हुआ ऐसी अवंतिका की इस नगरी के एक सामानी से मील मजदूर के परिवार के बालक को ये केबल भारती जन्ता पार्टी ही कर सकती है जिसने एक छोटे से मजदूर परिवार के बच्चे को लाकर के मुख्यमत्री के पद तक पहुचाया मैं आपने सभी लाक्ष्टी नेत्रत्व का सभी वरिष्ट नेताओं का अभार भी मानता हूं हमारे सभी लोकतंत्र की ये खूबसूर्ती है और नाकेबल में ये वर्तमान का लोकतंत्र गोरानवित होगा जो यशश्वी प्रधानमंत्री ग्रूप में एक चाय बेचने वाले परिवार से निकल करके देश के प्रधानमंत्री बनते हैं और एक मील मजदूर के परिवार को उठाकर मुख्यमंत्री बनाते हैं मैं आज इस बात को करने आया हूं मेरे मन में सद्धा है इस बात की के लोकतंत्र की खुबसूरती है कांगरेसो बीजेपी हो हम और आप परमात्ना की दयास से लाखो लाख लोगों की आसाओं के केंद्र आठ करोड से जादा ये हमारा परिवार मत्यप्रदेश उस परिवा हम अंकार के धनी नहीं है हम उस विनम्रता के शेवाखे जिसके माध्यम से फविष्ट की कोई नई इमारत खड़ी करने के लिकले और हम उसका सबका स्रयोग ले मुझे इस बात को मैं कहने के लिए खड़ा हूं मेरे सभी मित्रों ने फक्ष हो विफक्ष हो मैं इस बात के विए आनदित हूं कि आज अपने आज इस बुर्शी पे आप राजमाने मुझे मालूम है कि आज आसंधी पे जो विराजमाने उनका कितना विराट व्यक्तित वाह है हमने कल उनका निर्वाचन किया है माने अट्यक्ष मौद है हम सब इस बात को जानते हैं कि जिस छोटे स परिवार के साथ पारशत के रूप में आपना आपने ये राजनितिक यात्रा चालू की उसके पहले विद्याती निता के नाते से छोटे से गाउं से आकर के भारत सरकार के लोगपुरी और सबसे बड़े मंत्रालाय में आपने समभलता से काम किया कई बार हमारे अपने इस मृता का भी और ये बात हम सब के लिए अत्यंत आनंद की है कि मेरी सरकार आपकी इस चत्रचाया में अपने विकास के कदम बढ़ाएगी और हम सब आप से समय समय पे चाहे बख्चो आप साम असराइबी चाहेंगे कि हमारे द्वारा किये गए कामों पे आपके मारदस्तन में हम और नहीं हो चाहिए आप राप्त करें इस चर्चा के इस सत्र में मानने केला जी विजय वर गिए वास्तों में आपने सही का भाई साब चाहे केलाज जी हो चाहे पहलाज जी हो चाहे राकेज जी हो चाहे गोपाल भरगव जी हो हमारे इदर सामने से भी राम निवास रा कि यहां पर जो अाधिकान सदस जनकी आपने स्थायगिता और में सब्सक्राइब करेंगे आप सब्सक्राइब करेंगे आप सब्सक्राइब करता हूं कि आपके अंदर के दलों में जैसे हमारे सब्सक्राइब करेंगे अगर भारत है और दुनिया के सबसे युवा देश को सबसे आगर आगे जाना प्रदानमंत्री की नेतरत है तो निश्यत रूप से युवाओं को आगे लाने क्या उशक्ता यह अलग बात है कि हमने नंबर मारा और हमने परमातना की जैस जनता की इस जनता ने हमारे नेड़ने को महर भी लगई और आप ने ठोकर खाने के बात किये लेकिन आपकी पार्टी का एक रिकार्ड गलत अरुन यादोजी से पूरे टाइम काम कर वाली आप होका आया तो फिर पता नहीं कहा चले गए और फिर कमनलाज जी दिखबेश सिंग्जी आ तो यह जो परंपरा है इससे आपको नुक्सा रोकता है धियास है ने खली अभी आपकी बात ही तो अपने आनन्ग लेने के लिए सुन रहा है लेकिन ये बात तो सही है इतिहास को कोई नकार ने सकती वाला भी आपके साथ तो बहुत अन्याई हुआ अरे आपके साथ तो पूछो मत आपके साथ हुआ आपके साथ हुआ पिले कहा आपने इस लवस्था के अपनी बात कर रहे हैं मैं आज इस बात को लेके चलना चाहता हूँ मैं अभी अपने सारे अलग-अलग भागों के बारे में बात हुआ यह तो यह बात सही है कि अजेंडे को बात करी मैं आपके जबर से कह सकता हूँ कि भारती जनता पालिटी का संकल पत्र यह हमारे लिए अपनी पवित्र धर्म द्रंत की तरह है यह गीता रामायन की तरह है एक एक अक्षर से पाच साल तक हम अपने इस एजेंडों को लेकर आए सरकार बनाने के लिए एक महिने की सरकार के लिए नहीं है ना तेरा महिने की सरकार के लिए और हम और आप 5 साल बात बात करेंगे कि आप और हमने जो बनेड़ा किये थे अपने संकल पत्र को लेकर आगे बढ़े थे तो हम किस रूप में आगे बढ़े इसके लिए काम करने क्या हो सकता है और मुझे इस बात की प्रसंदता है इसे कई विश्यों को लेकर के जब से हमारी सरकार बनी ऐसे कई एजेंडों को लेकर हम आगे चल रहे हैं आपकी जानकारी के लिए बताएं आज से 300 साल पहले तक दुनिया में भारत का काईम टाइम होता रहा उसके बाद 200 साल पहले जब अंग्रेज हवी हुए तो अंग्रेज इस चीज़ को पेरिस से उठा करके ग्रिन विश्य लेगा है और ग्रिन विश्य से वो दुनिया में सेमारी स्टेंडर्स टाइम करने लगे अब यह आप अंदाई लगा ले कहने के लिए हम पुरू के देश है वो पश्चिम के देश है और यह जो समय की गणना का केंद्र है आप कभी अंदाई लगा लो आज भी कित्ती बड़ी विसंगती है आप उमंगवाई बताइए यहां दुनिया में दो प्रकार के ही प्राणी पाये जाते हैं एक प्राणी जो सुर्यास से अपनी दिन चरिया चालू करते और अपने सुर्यास्त के बाद अपने सुर्योदे से चालू करते सुर्यास्त करते दूसरे प्राणी रात्री या निशाचर वाले लेकिन मद्य रात्री में कौन से प्राणी आपनी दिन चरिया चालू करते यह मद्य रात्री में 12 बज़ किया मैं अभी अपने विश्य का रहा हूं आपको भी मुखा दूआ आपके आतों से जाके देखना 21 जून और 22 दिसंबर दिन के 12 बजे उज्जेन की आपजर्वेटरी में जाना एक संकु यंत्र है 300 साल पेले बना है और आधुनिक साइंस की दिश्टिक से जी पीए से फिज बिलेगा लेकिन यह हमारे आधुनिक साइंस के आप उप्तरान भी बता रहा हैं जो हजारों साल से हमारे पुर्वत जानते थे ऐसे गोरों साली चीज को हम विश्मुनत करके केवल पस्षिमन अक्रण जो करने लेगा है उस काल के प्रभाहा के चक्र को बदलते वे उस ऐसे आप जर्वेट्री लेकिन यह नई आप जर्वेट्री साइंस टेक्नोलोजी वभाग के माद्यम से हम बना रहा है जिसको आयाईटी के बच्चे रिसर्च करने जाएंगे आयायम के बच्चे बिसर्च करेंगे मध्यपरदेश के 16 विश्वत्याले से 10 से ज्यादा विश्व वह सारे के सारे देश तक्षिन एसिया सहीद चाहे चाहे ना हो पकिस्तान अफगानिस्तान यह सारे लोग मानते कि इस्टिंडर्ट टाइम की तहीं करने की अगर बात होगी तो भारत पे यह बात जाएगी और भारत में उज्जेन का वह मान बन पड़ेगा भारत का मान मंदेर तो सरकार ने वह अब्जर्वेटरी खड़ी की है और एक नया प्रस्ता और सरकार के माध्यम से दे रहा है कि भविश्ची के दर से इते आयाइटी सेटेलाइट टाउं उज्जेन में इंदोर का विस्तारी करन करेंगे जिसके माध्यम से एसे भविश्ची के एसे निकालने वाला जो यंत्र आप मानके चलें अगर अपना हवाईजाज उतारना आपको आज भी तो आप बताईए जैसे हवाईजाज उपर उड़ेगा तो लगबक एक लाख मीटर प्रति घंटे की गति से प्रत्वी घूमती है वह वापस मुकाम पर आने के लिए अक्षा पंधी बाते हैं अगर आपको कुछ बात कहना तो जरूब कुछ सकते हैं अच्छा सुजाव है मान्य मुक्यमंती जी का क्यों आपका समय चेंज करें प्रदेश का सब उसके बाद फॉलो करते रहेंगे अपने यहीं यहीं मानसिक्ता ने पीछे करा है मैं आपके सामने बता बता हो यह समय किसे होता है यह समय मेरे तुमारे कहने से इस्टेंडर ताइम न्याता ही नहीं होता है यह समय होता है फिजिक से विज्ञानियों के मात्यम से और इसकी अरे एक मिज़रा बाला भी सुनो को सही अभी भाशन पर आजाई है मत्वर्देश अरे बात आ रही है यहां आपकी बात पर तो हम दे रोका नहीं है जब नेता प्रटी पर्ट्र भोले थे हम देश्ट अब आपने आप पिज्ञान कांगरेस अपने आप विज्ञानियों को की विज्ञान कांगरेस है भारती विज्ञान कांगरेस के मात्यम से अंतराश्टी कांगरेस करा करते इस तिंडर टाइन कहां से तय होना चाहिए इस दिशा में भी काम अपनी सरकार साइंस टेक्नालोजी वात्यमात्यम से कर रही है और अगर वो तहीं करेगी तो निश्चित रूप से इसमें बदलाव आएगा मैं आपको वह याद दिलाना चाहता हूं कि इसमें बाचरकार की ना केवल राज्जी सरकार की बलकि भारत सरकार की भूमिका भी और भारत सरकार यह अंतराश्टी इस तरवे काम करेगी लेकिन इसके लिए प्लेटपांग बनाने का काम अपनी सरकार कर रही और अपने मैं इसकी बात इसलिए कर रहा हूं अपने बीच में से जैसे आप ध्यान दीजीगा कि हमारे यहां अपने समराज विक्रमा दे अब सम्वत की बात अगर करते तो आप अंदाई लगा लो यह हमारे जो सम्वत है आप सम्वत के मामले में आज भी मैं कांग्रेस पे यह दंश से आरोप लगाता हूं कि आज भी कांग्रेस के उस तत्काली निर्णे के कारण से सक सम्वत की सास की मानिता है जब की सम्वत की मानिता होना चीए विक्रम सम्वत की और विक्रम सम्वत यह समराज विक्रमा दित के नाम का है हमारा यह गोरोशाली पक्ष है लेकिन केवल कि अभी लोग सब्सक्राइब देखें मैं आप इस अपने सब के स्पीच में से जो इसका बत्त भी आए आप उस बात में जड़ा आपको लगता कि बाद में भी बात कर सकते तो जो मेरे से बात कर लीजेगा मैं तयार लेकिन यह सारी इसलिए रखनाओं कि यह सरकार का हिससा यह सरकार से अलग नहीं कि में जो भी बात रखनाओं इसमें सरकार इन्वाल की मदद के बात जीज़ा के उसमें कुछ भी अलग से नहीं कि इसलिए जैसे मैंने विक्रमादित की बात जा करें ऊद्धित का अंतर नहीं आप इसका रिकार देखें पिसली बार हमारे उत्रदेश के मानने मुख्यमंतरी साथ में अए तो अविध्यार योगी अदितना जी उन्हों ने ही इस बात कि विक्रमादित नंदिर तोड़ा गया बावर के साथ बावर द्वारा वो 100 साल पहले विक्रमादित ने उज्जेन से जाकर बनाया था ये 4 कॉले कसुटी का मंदिर कॉछ क्रमादित का था उसको उन्दम प्रमानित किया एक्ढलуш साPlus और आप इंदाज लगा लो दुनिया में तीन भाईयों की जोड़ी प्रसिद्ध हुई है एक भगवान राम और लक्ष्मट एक भगवान कृष्ण और बल्राम और तीसरी जोड़ी मतिप्रेश किये विक्रमादित और भरतरी दो तीसरी जोड़ी हुए इसने मतिप्रेश को गोरानविद किया इसलिए दो भाई दुनिया के एसे जो दोनों ही अध्मिती रहे जिनके जीवन के अलग-अलग पक्ष है जब भरतरी ने सासन चलाया और भरती ने जो सहित्य बनाया वो भरतरी का सहित्य आज भी दुनिया में अध्मिती है कोई अपना स्रंगा दीन कुस विक्रमादित सुवत पीट के माध्यम से विक्रमादित फेलोशिट देते वे हम रिसर्च सेंटर के माध्यम से विक्रमादित का विराज व्यक्तित को दुनिया के सामने आना चाहिए एक ऐसा व्यक्तित जो निया प्री जो विक्रमादित के कित्ते पक्ष है विक्रमादित करने के लिए प्रस्न खड़े करें यह रिसर्च सेंटर की माध्यम ने हमने सारे जवाब किये कहां विक्रमाजित के अपने देश का है और उच्छेन के हैं और हम नहीं कह रहा है हर साल इसकी अलग-अलग प्रकार की फेलोशिफ दे करके जो रिसर्च आती है उसकी पुस्तु आती हैं ज्डीत ग्रवे प्रकार के अपने सरकार के माध्यम से कई-कई-प्रकार के षचाने dubi काम हुए कई-कई प्रकार की बाते आई ऐसे कई विश्यों पर बात करने के साथ जैसे नई सिक्षानीति के मामले में बात खड़ी की आप अंगा ही लगा लिए कि नई सिक्षानीति दुनिया को जो सिक्षा देने वाला गुरू करके जो हजारो हजार साल से इसकी मानता है ऐस से भारत वर्ष के अंदर सिक्षा के मामले में लाड मेकाले ने 1835 में जो गलती की कांगरेस ने साथ साल तक उस गलती को दुरुस्त करने का काम नहीं किया हमें इस बात की प्रसंदता यस्षी प्रधान मंत्री मोधी ने नई सिक्षानीति लावू करके हमारी देश की संस्क सबसे बेले मत्थे सरकार ने लागू किये अपनी नई सिक्षानीति के बारे में अगर सरकार की इस विशे को मैं अगर सधन में रखता हो तो आप सबके लिए भी सरक्षे जायेगा आप भी बात करेंगे आप हमारे अपने महाविद्याले के अंदर अगर पढ़ना चाहे हा तो कोई age limit नहीं है पोता, पिता जी, दादा जी जिनको admission लेना वो सब admission ले सकते हैं कोई बंधन नहीं है एक आदमी दो डिगरी लेना चाहे दो डिगरी ले सकता है कोई बंधन नहीं हमारे course की design भी B.A.B.C. से बदल करके कोई science का विक्ति इच्छा रखे कि मैं एक arts का subject पढ़ना चाहता हूँ तो वो arts का पढ़ सकता है और ऐसे कई प्रकार के course दिन course के बल्बूते पर हमको अपने जीवन के मार्ग तय करना जीवन की दिसा तय करना वो हम कर सकते हैं ऐसे सारे विश्यों को लेकर नई शिक्षानीती बोट बड़ा रोल अधा कर रही इस नई शिक्षानीती को मामले को लेकर के कभी मोका पढ़ेगा त्यक्ष मोहद है ता आप एक विशेष सत्र बुलाएं और आपने इस पे खुल करके चर्चा करें कागज की दिग्री के बजाए जीवन में सार्थक्ता आया इसलिए हमारी अपनी सरकार में अपनी सरकार की पेली बेठक में हमने एक निर्णे लिया के सभी प्रकार के कोर्स एक जिले में कम सकम एक ऐसा कालेज एक्सिलेंस खोले जिसमें पढ़ने का मोका मिलेगा तो बावन ही जिलों में हमने बावन एक्सिलेंस और जो सरकारी 55 हुए तो उसको बढ़ा के 55 तक ले जाएंगे एक्सिलेंस कालेज मिले जाएं इसी में नेने लिया है कालेज किस प्रकार के होंगे अलेज सरु सुधा हो जब तो होंगे जिसमें खेलने का मेदान होशकल सबी प्रकार के पाट्थिकरम को पढ़ने की गुंजाइस उसी में ई-LIBरेरी और इसी के साथ साथ बस की वेवस्ता बिरेगी 20 किलोमेटर के रिडियस में जाकर के बच्चों को अपने ही महाविद्ध हले में आने के लिए किसी और पर निर्भण नहीं देना पड़ेगा हमने इसी में दूसरी विवस्था की दीजी लाकर की हमारे बच्चे जो अपनी मार्शिट को स्थानन सर्टिपिकेट को यह लिए भूंते थे अब डीजी लाकर के माध्यम से मत्रदेश देश का ऐसा पहला राज्य बनाए जिसको कोई पत्र अलग से अलग से कोई पेपर ले जा करके लिजाने की जर्बत नहीं वो सारी की सारी सुझा है वो सबके लिए उपलब द्रैक हमारी सरकार ने तीसरा न सबस्ता हम खतन करने वाल हमारी सरकार ने ने किया जो सुप्रीम कोर्ट ने करती यह पता नहीं क्या है मिंत्र हमारे पर आरोप लगाते हैं पता नहीं क्यों लगाते हैं सुप्रीम कोर्ट ने करती सुप्रीम कोर्ट से बड़ी कोई टाकत नहीं है लेकिन सुप्रीम कोर्ट को लागू कराने की कभी आपके मित्रों आपके कुरवर्ती सरकार में इंबत नी दी सुप्रिम कोड ने ने जिया तीन तलाग खतंकर तो आपकी सरकार ने उस पेशले को लोगसभा में बदल दिया यह आपकी दुर्फादी कूली वह दवस्ता है हमारी सरकार ने 40 साल पहले प पदल के रजबिया कि सरकार होगी ने लागू कराने के तीन अगर ने अच्छा है सुप्रिम कोड का ने जैन हिते सी है महिला हिते सी है वो ने क्यो लागू नहीं होना चाहिए दंके की चोट लागू कराने के ने ने है हमारी सरकार ने ने यह किया है आपके मामले में इस र प्रोपर्षक्त सब्招लु सब्सक्राहयाइं हंद्ध को पूल के साथ 24 जनवरी पूरी सर्कार स्वागत करेंगी मदब्डुय सर्कार राम भर्वकतों का राम दर्सीन करने जाने वालों का और तीर्थ दर्σιन यात्रा के माज़व से हमारी सर्कार ट्रेंगों से बसों से जिनको उयृत्य है इच्छा होगी सब ne पहुंचाने का प्रयास करें यह हमारी वेवास्था के अधारपत है आरे हम सबका स्वाज़त करेंगे हम को मौन है डिक्कत इयुक है लेकिन राम के से है आप उशार नाम के स्थ habilis अबिवादन कर रहा है अपने आनंद में आ जाते हैं आराम सोने भी जाए तो राम के पास विस्ट राम और आप राम नाम सद्द करने वाले कोड़ में सटिपिकेट जाते हैं तो कि राम का अज भी एफीड़ेवेड़ी इस बात के लिए लग्जित करता है क्या आपने परू प्रदेश के अंदर भगवान के जहां जहां पाओ पड़े जहां जहां लिला रचिये चाहें आयो अपना जहां उज्जेन जहां उन्हें 64 कला 14 विद्या सीखी या आपका धार का पास का हमझेरा जहां रुगमी के साथ उनका युद्ध हुआ या जाना पाओ इंदोर के पास की वो पहाड़ी जहां परशुराम जी भगवान को सुद्वर्शन चक्र देते हैं वो सारे इस्थान त तरह से अले अपने नेड़े की हैं मैं इस दो तीन बातों को और बता कर अपने विसे पर आऊंगा तो कि जो इसे आपके सामने इसलिए बताया कि यह आपके मेरे पंश्विपंश के नहीं है तथ्यात्मत बात है जिसमें सरकार का योगता है जिसके माध्यम से हम आगे बढ गलता है लेकिन हम ये जांकारी लेलेक्स्वू संप्रदाय हमेशा से आपकी लंभी परंपरा फिर हमारी दूसरी परंपराँ शक्त करवा सक्ति प्रमपरा वहां सब साख्त हमें मर्जी से नहीं बनाए और उनके जीवनकाल से लेकर उनकी विवितता वाली तो ये उनके लिए वैउसरुक लब्द कराने की बात है हमारे लिए तो सुभागी की बात है, हमारे लिए आज वर्तमान के देवर में दुनिया में मोदी जी के नित्रत में, जिस प्रकार से मोदी जी ने भारत का मान बढ़ाया, सम्मान बढ़ाया, दुनिया भारत को जानना चाहती है, दुनिया सनातन संस्क्रति को जानना चाहती ह सरवबन्तु सुखिना सरव संतो निरामया सरवबद्राने परशुषन दू मासिटु भांखWest हमारी सारी सज़्क्राइब देखना समझनाहब कैसे हमारी अच्छाह्य हो जानना चाहते हुझ विश्यों के हम कूल पक्ष्क्राइब करके हम उन Millicow अपने बीच में से दो चार बाते और कहूंगा जद भी मुझे मैंने मातनी अध्यक जिसे कहा था कि तीन बज़े के असपास में मेरे को जाना है लेकिन आप चार बज़े गया है लंबा तो बहुता है कि अभी आपन बात करेंगे तो जादा हो जाएगी लेकिन फिर भी अभी इसको समापन की तरफ लाते हैं आपने सड़कों की बात कई आप अंताज लगा लो कि अभी आल किसे ने रखा था उनने कहा था कि वित्ति वहस्त में प्रदेश सरकार ने का जो केंदरान से माननी है जट जी माननी मुक्मंत्री जी मेरा निवेदर जी के मामने में तर पून जान सकता कांगरेस से याजा कांगरेस ने सतोत्तर में एन्वी डिये के निड़ने को रागू न करके मद्वदेश की जंता का अपमान किया है मुझे इस बात का धरवाय अस्वासिव्द्री सिवराजी जी चोहार कि सरकार ने एन्वी डिये के मात्यम से हमारे सारे देम पूरे करें पूरे हो नी सकते वो सारे देम भी पूरे हुए और हभी नर्बएक में पानी के लिए हमारे भोडेश तो परियाउ스ल में हम उस government कर रहे हैं इसके बलबूटे पर बाकी जगें भी नर्बना का पानी खपा करके इस प्रदेश की परियाद दे हम उस एमोई को भी रिव्यू कर रहे हैं जिसके बल्बूते पर बाकी जगे भी नर्वदा का पानी खपा करके इस प्रदेश की बेहतरी के लिए काम करें यह हमारे वो सारे पेड़े ले रहे हैं जिसके अधार पर नर्वदा जी से पूरा प्रदेश लावान भ करें बस आपना पक्ष घलत है जाओ तो और जादा करें मैं माननी बाला बच्चन जी ने इसे उठाया आपने का पहले केंद्र सरकार 55% 80 देती थी अब घट करके साथ 60% हो गई आपकी जानकारी के लिए बता दू पहले वास्तिक इस्टिदी 25% को घटा करके 60% इसलिए किय केंद्री राज्य में राज्य का हिस्सा केवल 32% था जबकि अब ये बढ़कर के 42% हो गया ये केंद्र सरकार ने हमारा राज्यान से बढ़ाया कम नहीं किया इसी प्रकार से कई और मद हैं जिन मदों को मैं उल्ले करूआ तो लंबा हो जाएगा लेकिन प्रत्यक मद में भर सारी योजनाओं के मात्यम से मिल रहा है इसी कारण से हमारा ये बजट बढ़कर के परियाक रूप से सारी योजनाओं को पूरा करने वाला हुआ कुछ विसे अपने बीच में आये को योजना पूरी नहीं होगी बंद हो जाएगी यह नावस्यक डर है मानने अंद्यक्ष म कि सबी को बराबर मिलेगी किसी कोई रासी नहीं कटेगी अगर इननों ने बुलना योजना पूरा कि सारी लासी जब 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 जिसकी तारिक है उस तारिक में डलती जा रही है अब यह अलग बात है आपको जानकारी नहीं तो मेरा अनुरोद है कि अब बन जबता है इसके बना दे एक लिट अब माननी मोधी जो को धन्यवाद तो जिनने कहा के कुल चार जाती है उसमें बहनों को भी उनने महिलाओं के लिए भी रखा है महिला यह हुआ करी किसान अब आप उसमें महिला ससकती करेंड की योजना में कानुन बना रहा है अब आपके लोग तो माँ भार काला लेके भूम रहें दिली में मैं क्या करूं आप उनको समझाओ कि यह उनके लिए हमसा तयार है अगर आप इनानी मिस्त तयार हो तो मैं आपके साथ ख़ड़ा हूं पहनों के लिए जो बहतर हो सकता है यससी प्रदान मंतिर नरेंद मोध सरकार का चमतकार क्या होता बताना चाहूंगा कि मद्देश से बीमारू राज्य का कलंग खटा पांच लाग किलोमेटर से अधिक लंबाई की चमचमाती सड़के अगर बनी है तो केवल डबल इंजन सरकार के करण बनी है 47 लाग हेक्टर में सुचाई की सुविदा अगर बड़ी है तो केवल डबल इंजन सरकार मानि मोधी और एक और बाप आपने कहा सिमस्ट होगा ये तो भगवान में हमको सुब्स जब जब स्यमस्ट होता है केवल एक मात्र कारण भाजपा की ही सरकार बनती है तो हर पुरारे सिमस्ट से जादा अच्छे से कराने का हमारा इन उस मामले में योगता देता है मैं आज आपको गैरेंटी दे सकता हूँ के दो हजार अट्था है इसका सुमस जिसको हम बाकी लोग कुम्ब रासी कारणी कुम्ब मेला के थे फिर हम कराएंगे और किसी को बाल बराबर तकलीब नहीं आरे देंग अपने वाले हैं इसमें किसी प्रकार का कोई कांप्रमाइज नहीं करें माननी अध्यक्ष मोदय विश्य तो बहुत लंबे है और बहुत सारी बात करना लेकिन सबाचार का समय हुआ है आज हमारा अपना इस सदन का एक तरह से समारोप का समय आया है मैं आज आपने सारे वर प्रक्ष ने उनकी कांग्रेस पार्टी ने भीया आप पटेल साव याद लग लेना करें अपने हमें आपने कल कोड किया था में कांग्रेस पार्टी को धन्यवा देता हूं जिनने यह हमारे सामुई नेतुरत करके एक अच्छी परंपरा स्थापीत की है कि सदन के नेता सर सब्सक्राइब होना चाहिए मैं आपको धन्यवा देना चाहूंगा टोकाटा की चलती है लेकिन स्वस्त आलोचनाओं का इत्रम जारी रहे इससे कोई मना नहीं हमारे मन भेद नहीं होना अच्छी है मतभेद हो सकते सरकार की आलोचना करने का आपको अधिकार है आप जरू अपनी आख भी नहीं खोली है देकिन दिरे दे कदम बढ़ाएगी और ठाकत पाएगी आपका सबका सक्री सहोग मिलता रहेगा इसी अपेक्शा के साथ मानने अध्यक्ष महद है बहुत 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 धन्यवाद बहुत देश्ताओं नहीं पर एक साथ मत ले लिया जाए जो माननी सदर से संसोदनों के पक्ष में हो क्रत्या हाँ कहें जो माननी सदर संसोदन के विपक्ष में हो क्रिपय ना कहें ना की जीत हुई ना की जीत हुई समझ संसोदन असुगत हुए प्रस्ट यह है कि राज जिपाल जी ने जो अविवासर दिया उसके लिए बद्बरदेश विदान सभग के इस सत्र में संबेश सदसिका अतियंत क्रतग हैं जो मानिस सदसित प्रस्ताओं के पक्ष्म हो वो क्रत्या ना कहें हां की जीत हुई हां की जीत हुई प्रस्ताओं सुईक्रेट हुआ मत्रदेश की डव गठे सोल्वी विदान सभग का प्रत्म सत्र अप्समाप्ति के ओर है इस सत्र में चार बैठके हुई जिसमें नर्व निर्वाचे सदस्यों ने सपत ग्रेंड की एवं अद्देश का निर्वाचन हुआ तथा मुख्य प्रतिपक्षी डल और नेता प्रतिपक्षी के गोश्णा की गई संभिदान की अपिक्षा के अनुसरारी सत्र में राजपल महुदय का अभिवासन हुआ एवं क्रितिक्षा के अपन प्रस्ताओं पर चर्चा हुई अद्देश के रूप में यह मेरा पहला सत्र था जिसमें मैंने आप सभी की अपिक्षा के अनुरूप सदन के संचालन का प्रेद्म किया है एवं सभी को अपनी बात रखने का यथा संभव अफसर दिया है यह पवित्र सदन प्रजातंदर का मंदिर है इसमें प्लेस की जनता का लिस्वास और आसाय प्लवित होती है इस मंदिर में जन कल्यान की धाराएं निकलें और जन जन त की प्राप्ति और पूर्ती के लिए पक्ष और प्रत्पक्ष दोनों को पूरग बनकर एवं सहे सूरता और सामजसी के साथ अपने कर्तव्यों एवं भूमिका का निर्वां करना होगा दलों में बैचारिक बिनता होना स्वाबविक है लेकि इसमें मनवेद, कटुता और अ दाइतों का निर्वान अपने अपने तरीके से करते दिखाई देते हैं यह बात हमें आसवस करती है 깃 संसधी विवस्था से अन्निक कोई वゆतर पढऒली नहीं यहीं क्योंकि इस्के मात्यम से समाज के अंतिम छोड पर खड़े व्यत्य की पी चिनता की जाती है लोगतान से उठाएं हम इस बात पर भी गर्व कर सते हैं कि मदवर्देश विदान सभा की गौरबशाली परंपराएं रही हैं जिने इनकी पूरवर्ती सदस्यों ने अपने कार बेवार से सब्रद्द किया है सोलवी विदान सभा में उनसर्द सदस्यों पहली बार चुनकर आए हैं उन्हें प्रारम में यहां का माहौल कारिपणाली सर्वता नहीं लगेगी किन्टवे संसदी पुस्तकों के अध्या निर्वंबरिश सदस्यों के मारवदर्सन से अपनी संकाय परिसानिया दूर कर सकते हैं विदान सभा सचिवाले के अधिकारी करमचारी आपकी सायता के लिए सदयत तक पर रहते हैं आप उनकी मदद भी ले सकते हैं नव निर्वाची सदस्यों के सिक्षन करेश्चिण के लिए सीगर ही प्रवदन कारिक्रम भी आईजयत होगा इस लगु सत्र के सुचारु संचालन के लिए ना माननी मुख्यमंतरी जी गोपु मुख्यमंतरी द्वय माननी नेता प्रत्पवच, सभागर तालिका के सभी माननी सदस्यों, प्रेंट और इलक्टोनिक मीडिया से जोड़े महानुभावों, प्रमुक सचे विदान सभा, विदान सभा सचिवाले, तता सासन के अधिकारी करमचारियों और सुरक्षा कर्मियों को धन्यवाद देत हुए उनकी और प्रदेश की समरद्धी, खुसाली की काम न करता हूँ, अगले सत्र में हम पुना संवेद होंगे, धरने बाद, मुख्यमंद्री सबसे पहले आपका खास करके आपने पूरा हमको मुखा दिया और ये अनुपूल माहल बनाया आपका आभार मानता हूँ, मेरे मित्र कांग्रेज के वरिष्ट नेता, नेता पतिपक्ष, उमंक सिंगार जी, सहयोगी उपू मुख्य के मंत्री गण, माननी जगदीज जी, माननी राजिन सुकला जी, कि हमारे सभी वरिश्ट नेता गर्ण्ड वक्ष्परेटिपक्स के सभी सदास्से सभा पति manifestations प्रमुक्स च्ची विदान्सभा अन्यादिकारी कर्मचारी शुरक्फ्षा क्रमी टीन एलेक्टानिक मेडिया और अन्य सभी बंधूं का रधेश आभार मानता हूं बहुत बहुत दन्यवाद नेता प्रदीपक्ष आ इस मानि अधिक्ष मोदे तो सुबत माएं आपको दन्यवार देना चाहता हूं कि एक काकी गंबीर ठीर गंबीर अधिक्ष में मिले कामानी मुख्यमत्य जी को दन्यवार देना चाहता हूं कि इसे पूरी कहानी सुनाई है यह ज्यान एक्षप्ट करते हैं सभी हमारे मुख्यमत्य दोनों उनको मैं अधिकारइं तेरे और हमेडं विडिया विणाल्थ के कर्मचारी अधिकारी मेरे साथ भी सौब एकूर रहा जंता की आवाज अब राश्ट गान के लिए हम लोग खड़े हो इस अब यह केवल भारती जनता पार्टी ही कर सकती है जिसने एक छोटे से मजदूर परिवार के बच्चे को ला करके मुख्यमंत्री के पद तक पहुँचाया मैं आपने सभी लाश्टी नेत्रत्रों का सभी वरिष्ट नेताओं का आभार भी मानता हूं हमारे सभी लोगतंत्र की एक खूब सूर्ती है और नकेवल में ये वर्तमान का लोगतंत्र गौरानवित होगा जो यशश्वी प्रधान बंतरी गुरूप में एक चाय बेशने वाले परिवार से निकल करके देश के प्रधान बंतरी बनते हैं और एक मील मजदूर के परिवार को उठाके मुख्यमंत्री बनते हैं कांगरेस के पास इसका भाव है ये सरवथा इस मामले में केवल केवल एक परिवार वो भी धनी परिवार जिसके कपड़े भी प्रेस करने के लिए लंदन जाते हैं ये उस परिवार के लोग गरीबों की क्या बात करेंगे क्या समझेंगे मैं आज इस बात को करने आया हूँ मेरे मन में सद्धा इस बात की के लोगतंगी कुपसूरती है कांगरेस हो बीजेपी हो हम और आप परमातना की दयासे लाखो लाख लोगों की आसाओं के केंदर आट करोड से जादा ये हमारा परिवार मत्यप्रदेश उस परिवार से सब क आसा की आधार पर जनतां के वीज अपना एजेंडा ले येकर लिए। कि आज अपने आज इस बुर्शी पे आप राजमान हैं मुझे मालूम है कि आज आसंदी पे जो विराजमान है उनका कितना विराट व्यक्तित वह हमने कल उनका निर्वाचन किया है हम सब इस बात को जानते हैं कि छोटे से परिवार के साथ पारसत के रूप में आपना आपने यह राजनेतिक यात्रा चालू की उसके पेले विध्यारती निता के नाते से चोटे से गाउं से आकर के भारत सरकार के लोगपुरी और सबसे बड़े मंत्रालाय में आपने सभलता से काम किया कई बार हमारे अपने सदन के भी आप मंत्री रहे प्रदेश के कई बार अत्यक्ष रहे आपके नेतरत में प्रदेश ने इस बार फिर संगठन का आदार पर चुनाओ लगा और अभी आपने यही भारतियंता पार्टी की विसेस्ता है मैं अभार मानता हूं आप का इस नमरता का भी और यह बात हम सब के लिए अत्यांत आनंद की है कि मेरी सरकार आपकी छत्रचाया में अपने विकास के कदम बढ़ाएगी और हम सब आप से समय समय पे चाहे बख्षो आप साम आसराई भी चाहेंगे कि हमारे द्वारा किये गए कामों पे आपके मार्द एदर शामने से भी राम निवास रावत जी हो हमारे अपने सारे में तो कितना सुभाकी साली दो दो विदान सभा कर पूरु अध्यक्ष मेरे इस सदन के सांत में डाक्टर सीता शरेंच सरंगाजी किस गोतम जी हम सब इतने आनंद में हैं क्या नए क्या पुराने सभी प्र ज्यादा उनकी राजनेतिक योगता भी इस लायक है कि सदन को गौरानवीत करेंगे मैं आप सब्सक्राइब आज की इस चर्चा सत्र में मानी राम निवास रावाज जी बाला बच्चन जी जो पुरु नेता प्रतिवक्ष रहे पता नहीं कि इसका रहें से वाला जी आपका लो अगली बीड़ी का आप ठोकर खाने के बहुत रखते मैं अगले बार हमसे सीकेंगे वेशागे कर रहा हुए आपके धन्यवास अदा कर रहा हूं तो निश्चित रूप से युवाओं को आगे लाने के आउशकता यह अलग बात है कि हमने नंबर मारा और हमने परमातना की द्यास जनता की इस जनता ने हमारे नेड़ने को मोर भी लगई और आपने ठोकर खाने के बात किये लेकिन आपकी पार्टी का एक रिकार्ड गलत अर पता नहीं कहां चले गए और फिर कमला जी दिखबेश सिंग्जी आगए तो यह जो आपको नुक्सा लोगता है आपकी की बात के रहा हुँ है अरे अपकी बात हुए तो अपने अनन्द लेने के लिए सुन रहा है लेकिन यह बात तो सही है इतिहास को कोई नकार ने सकते अरे आपके साथ नहीं आया है तो पूछो मत लड़ते रिए नेता प्रदी बात कर रहे हैं मैं आज इस बात को लेके चलना जाता हूँ मैं अभी अपने सारे अलग-अलग लोगों के बारे में बात हूँ या दिपि यह बात सही है कि एजेंडें को बात करीब मैं आपके मिस जरुत से कह सकता हूँ कि भारती जनता फार्टी का संकल पत्र या हमारे लिए अपनी पवित्र धर्म तरन्त की तरह है यह गीता रामायन की तरह, एक एक अख़र से 5 साल तक हम अपने इस एजन्डों को लेकर आए सरकार बनाने के लिए, एक मैने की सरकार के लिए ना 13 मैने की सरकार के लिए, और हम और आप 5 साल बात बात करेंगे, कि आप और हमने जो नेड़े किये थे अपने संकल पत्र को लेकर आगे बढ़े थे तो हम किस रूप में आगे बढ़े मैं आज आपका लिए एक खास करके दो तीन चीज़े आपके सामने बताना चाहूंगा कि राजी सरकार होती है मूल भुच्छ विधाओं के लिए उस पे और भी हम काम कर रहा हूँ लेकिन सरकार अपने प्रदेश का माँ देश का मान और भारती संस्कति का मान दुनिया में बढ़े इसके लिए वी काम करने हो सकता है और मुझे इस बात की प्रसंद्धा आ है इसे कई विश्यों को ले करके जब से हमारी सरकार बनी ऐसे कई एजेंटों को लेकर हम आगे चल रहे हैं आपकी जानकारी के लिए बताएं आज से स्टेंडर्ट टाइम होता रहा उसके बाद थाइसो साल पहले जब अंग्रेज हवी हुए तो अंग्रेज इस चीज़ को पेरिस से उठा करके ग्रिन विश्य लेगा है और ग्रिन विश्य से वह दुनिया में समय स्टेंडर्ट टाइम करने लगी अब यह आप अंदाएं लग प्राणी पाये जाते हैं एक प्राणी जो सुर्यास से अपनी दिन्चरिया चालू करते और अपने सुर्यास्त के बाद अपनी सुर्योदे से चालू करके सुर्यास्त में खतम करते दूसरे प्राणी रात्री या निशाचर वाले लेकिन मत्य रात्री में कौन से प्राणी लेकिन यह वो पेमाना जिसके माध्याम से भारति संस्क्राइब को लज्जित करने का प्रयास किया मैं अभी अपने विशे का रहा हूँ आपको भी मुखा दूआ आप अपने आर्पों से जाके देखना 21 जून और 22 दिसंबर दिन के 12 बजे उज्जेन की आपजर वेकरी में जाना एक संकूय अंत्र है 300 साल पहले बना है और आधुनिक साइंस की दिश्टिक से जी पी ऐसे वि अपकरण भी बता रहा है जो हजारों साल से हमारे पुर्वत जानते थे ऐसे 12 साली चीज को हम विश्मनत करके केवल पस्षिमन अक्रण जो करने रगाए उस काल के प्रभा के चक्षक्र को बजलते वे उस ऐसे रहस्यों को भी सब के सामने लाने का काम हमारी सरकार कर रही है इसलिए वो पुरानी आपजर्वेटरी जो राजा जैसिंग के समय बनाई हुई थी पाँज आपजर्वेटरी लेकिन यह नई आपजर्वेटरी साइंस टेक्नोलोजी वभाब के माद्यम से हम बना रहा है जिसको आयाईटी के बच्चे रिसर्च करने जाएंगे आयाईए पर एक और जानकर यह आपने बता दू यह जो विसे हमने रखा है इस विसे में कई मामला में हमारे एसिया के कई देसों से संब्द नहीं से हो सकते हैं लेकिन वह सारे के सारे देश चाइना हो पाकिस्तान हो अफगानिस्तान हो यह सारे लोग मानते कि इस टिंडर्ट टाइ अब जानकर देश नहीं से क्या संब्द तो सरकार ने वह आपजर्वेटरी खड़ी की है और एक नया प्रस्ता सरकार के माध्यम से दे रहा है कि भविश्ची के दरसे इते आयाइटी सेटलेट टाउं उज्जेन में इंदौर का विस्तारी करन करेंगे जिसके माध्यम से इ नगरी ये केबल धर्म की नगरी नहीं ये जैजर अपना हुईजाज उतारना आपको आज भी तो आप बताईए जैसे होईजाज उपर उड़ेगा तो लगबक एक लाख मीटर कृति घंटे की गती से प्रत्वी घूंती है वह वापस मुकाम पर आने के लिए अक्शांस द आपको लगेगा कि अगर आपको कुछ बात कहना तो जरूब कुछ सकते हैं अच्छा सुजाव है मांने मुक्सिमंती जी का क्युना अपन अपका समय चेंज करें प्रदेश का सब उसके बास फूलो करते रहेंगे अपने यहीं मानसित्ता ने पीछे करा है मैं आपके सामने प्षित करी बतारा आपको बताता करें यहाई यह समय मेरे तुमारे केने से इसलिंदर था यह यह ऋता यहाई आपकी बाथ पसWow सब्सक्राइब करेगी तो निश्य दूप से इसमें बतलाव आएगा मैं आपको वह याद दिलाना चाहता हूं कि इसमें सरकार की ना केवल राज्य सरकार की बलकि भारत सरकार की भूमिका भी और भारत सरकार यह अंतराश्ची इस तरह पर काम करेगी लेकिन इसके लिए प्लेटफांग बना है तो अब टोड़ा सा अब मैं इसकी बात इसलिए कर ला हूं अपने बीच में से जैसे आप ध्यान दीजिएगा कि हमारे हाँ अपने समराच विक्रम आदिए आप समब्ध की बात अगर करते हैं तो आप अंदाइ लगा लो यह हमारे जो समब्ध है आप समब्ध के मामले म आज भी ने कांगरेश पर ढलता हूं कि या स्वत की सासकी मानिता जब की संबद की मानिता होना अच्छे विक्रम संब्द की और विक्रम संब्द ये समराज्पिक्रमाधित के नाम का हमारा ये गौरोज्स अलिपक्ष है लेकिन केवल आपको वा पताई पार्नी मुक्कि मंत् कि दो समवत कि अब लोग कि देखे में आप मुख्यमंद्र की अपने सब के स्पीच में से जो इसका बत्तव आए आप उस बात में जरा आपको लगता है कि बाद में भी बात कर सकते एक भी पर भी सरकार से लेजर इनवाल सरकार की मदद के बाद बुछ खड़ी हुई उसमें कुछ अलग से नी इसलिए न कर ग्णाया की बात करें आयोज्या 27 में जाता करें अब बकर आप अंतर नई इसका ड़िख electricब की इंवाया अप अधितना जी उन्होंने इस बात तो कोड किया कि आपका उज्जेन से ही विक्रमाधित ने विक्रमाधित ने अयोध्या का जो मंदिर तोड़ा गया बावर के साथ बावर द्वारा वो दो हजार साल पहले विक्रमाधित ने उज्जेन से जाकर के बनाया था यह चोरासी काले कसूटी का मंदिर विक्रमाधित काल का था उसको कोड ने प्रमानित किया है मेरे तुमारे से नहीं हुआ आर्केलाजी ने डिसाइट दिया कि यह मंदिर इतना पुराना है और आप प्रत्री दो दीसरी जोड़ी हुए इसने मद्देश को गोरान विच किया इसलिए दो भाई दुनिया के यह से जो दोनों ही अध्विती रहे जिनके जीवन के अलग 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 पक्ष है जब भरतरी ने सासन चलाया और भरति ने जो सहित्त बनाया वह भरतरी का सहित्त आ हमारे अभर के लिए यदि लेकिन उसकी गहराही को भी समर्जने की फीक्रमादित सुप्ष को सोद्पीड माध्यम से हैं हम का विकरमादित के विद्वाद्य जुश सेंटर कि माध्यम से अधे वई रचेज़ को कर दो दुनिया के सामने आना विक्रमादित कौन से इसको निश्चित करने के लिए प्रस्न फड़े करें ये रिसर्च सेंटर के माध्यम ने हमने सारे जवाब किये कहां विक्रमादित के अपने इस देश का है और उचेन के हैं हर साल कि अलग-अलग प्रकार की डें करके जो रिसर्च आती है विक्रमादित के बारे में तो हमारी जुडिरिशली विक्रमादित का न्याय विक्रमादित की दान सीरता उनका पराकरम उनका पोरूस कोई कल्पना कर सकता ये एक एक बढ़ती में कितने बुर्ढ़ हो सकते हैं और उसके बहुत जई उदारता केसी जो आदमी तो आदमी भूत को पगड़ ले ऐसी विवर्ता किसी में हो सकती है क्या ये केवल एक बाद मिम हो सकती है जिसको विक्रमादिक तरके जानते हैं मैं आज इस बात के लिए आना देतूँ आज इस सदन में यद्दभी हमारे अपने सरकार के माध्यम से कई-कई प्रकार के काम हुए, कई-कई प्रकार की बाते आई ऐसे कई-कई विश्यों पर बात करने के साथ जैसे नई सिक्षानीती के मामले में बत्रों में बात खडी की आप अंगाई लगा लिए कि नई सिक्षानीती दुनिया को जो सिक्षा देने वाला गुरू करके जो हजारो हजार साल से जिसकी मानेता है ऐसे भारतवर्स के अंदर शिक्षा के मामले में लाड मेकाले ने 1835 में जो गलती की कांगरेस ने 7 साल तक उस गलती को दुरुस्त करने का काम नी किया हमेज बात की प्रसंदता यसरशी प्रधान मंत्री मोधी ने नई सिख्षानीती लाबू करके हमारी देश की संस्कति से जोड़करके शिक्षा को जीवन के सर्वांगीन विकास के साथ जोड़ने का प्रयास किया और मुझे इस बात का धर्व है मत्यप्रेश के सीमित संसाधन के बावजूद भी नई सिक्षानीती दुनिया में अगर लागू किये तो सबसे पहले मद्धे सरकार ने लागू किये अपनी नई सिक्षानीती के बारे में अगर सरकार के इस विशे को मैं अगर सदन में रखता हूँ तो आप सबके लिए भी से अच्छे राएगा आप भी बात करेंगे कि आप हमारे अपने महाविध्याले के अंदर अगर पढ़ना चाहे आप तो कोई एज लिमिट नहीं है पोता पिता जी दादा जी जिनको एडिमिशन लेना वो सब एडिमिशन ले सकते हैं वोई बंधन नहीं है एक आदमी दो डिगरी लेना चाहे दो डिगरी ले सकता है वोई बंधन नहीं हमारे कोर्स की डिजाइन भी बिए विकाम बिए सी से बदल करके कोई साइंस का अब पढ़ना चाहता हूं तो वह आठ्स का पढ़ सकता है और ऐसे कई प्रकार के कोर्ष दिल कोर्ष के बल्बूते पर हमको आपने जीवन के मार्ग तै करना जीवन की दिसा तै करना वह हम कर सकते ऐसे सारे विश्यों को लेकर नई सिक्षानीती बहुत बड़ा रोल अधा कर रही इस नई शिक्षानीती को मामलों को लेकर करके कभी मोका पढ़ेगा त्यक्ष मोहद है तो आप विशेश सत्र बुलाएं और आपने इस पर खुल करके चर्चा करें क्योंकि नई कें विश्यों lime और में अपनी सरकार की पेली बेठक में हमने एक निर्णे लिया कि सभी प्रकार के कोर्स एक जिल्में कंश्प में कामें गामणी घिने और 30 क्षप हिए तो उसको कि पढ़ा में फीले ले प्रकार के पाठ्ठी करम को पढ़नी की गुंजाइस उसी में यी लाइबरेवी और इसी के साथ साथ बस की ववस्था भी रेगी 20 किलोमेटर के रिडियेस में जाकर के बच्चों को अपने ही महावित धहले में आने के लिए किसी और पर निर्भर निरेना पड़ेगा हमने इ इसको कोई पत्र अलग से अलग से कोई पेपर ले जा करके लिजाने की जर्वत नहीं वह साजी की साजी सुभजा है वह सबके लिए उप्लग दरेक हमारी सरकार ने तीसरा निर्णे लिया कि रजिस्ट्री करने के बाद आपको अलग-अलग हमारे पटवारियों के चक्कर लगाने की जर्वत नहीं है सबका नामंत्रं अपने-ाप होगा एक जन्वरी से जो लाबू होगी विवस्ता आकि बीज का इन जो अवेवस्था है यह आवेवस्ता हम खतन करने वाल हमारी सरकार नहीं नेने किया जो सुप्रीम कोट नेने करती यह पता नहीं क्या है मित्र हमारे पर आरोप लगाते हैं पता नहीं क्यों लगाते हैं सुप्रीम कोट नेने करती सुप्रीम कोट से बड़ी कोई ताकत नहीं है लेकिन सुप्रीम सब्सक्राइब कर चाहिस साल पेले पूराने लिए इनतला के रज़ दिया गर ने अच्छा है सुप्रिम कोड का नियरा है सब्सक्राइब और हमारी सरकार ने सुप्रिम कोड़ ने लिया राम मंदिर के मामले में सरकार ने लिया माति मोदी जी स्वयमा उपस ही दूए सब्सक्राइब और हमारी सरकार ने लिया राम भकतो पर जहां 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 पाश के राचीम में जिनकी आपकी पींचे से सपोर्ट थे ले सरकार हो को हमारों लोगभोर्त गोलियों से घुना गया था पार्षणimme Kush कुछा करती के सवाघत करने धूस्ति धाटनेवालों की सबत्सक्राइब सब्सें को हमारी विवस्ता को सब्सक्राइब what कि शलब ईब अब झाओ पर सुपाने सिखें के लिए लेकिन राम केसे हैं आप भी रामइ अब करना सिखेंगे हो लेकिन राम था वारा मैं अब गॉता है जिसने के बिते हैं हमारे डिखाये कर रहे हैं करने वाले कोड़ में सब्सक्राइब करता है आज आप उनकी बात करता है आज आप उनकी बात करते हैं हमारे भी राम है अरे तुमारे राम तो होते तो तुम यह सर्टिपिकेट क्यों देते यह मामले क्यों बूल जाते राम मंदिर के मार्ग में क्यों बाधाय खड़ी करते यह बड़े दुर्भाग काविस है और अब फिर मामला है चलो आप भी समल जाओ वही बात ने राम की बात पूरी हो गई करो यह सरकार है मलकि प्रदेश के अंदर भगवां क्रेस्ट के जहां-जहां जहां पौँ पड़े जहां जहां लिला रचिये जाहिये अपना उच्जेन जहां उन्हें 64 कला चुर्दा वित्या सीखी या आपका धार का पास का हमझेरा जा रुकमी के साथ उनका युद्ध हुआ या जाना पाओ इंडोर के पास की वो पहाड़ी जा फरसुराम जी भगवान नित को सुधर्शन चक्र देते हैं वो सारे स्थान तीर्च के रूप में डेवलेप करेंगे यह हमारी सरकार का नित है हम इन सारे नेड़ों के लिए सरक प्रद्ध में होदे मैंने थोड़ देरी पहले कहा था कि पहले राम की बात करी तो इनने हैं में सपत्पत्र दिया अभी करश्ण की बात करी तो फिर बात बदलने लगे करश्ण राम से क्यों ना परते पता नहीं क्या कारणे आपका मैं आपके बात कर गए कर दो है मैं बताना चाहता हूं अरे हमने तो कहांगा सबका कपिल सिब्बल किसके थे कतील सिब्बल किसके थे कांगरेस के सारे महासजी क्यों सपत्पत्र देने गए ہے गवान राम के मामले में राम सेतु के मामले में ये सारे सुप्रिम कोर्ट के एंदर दस्तावेच और लगाए तो हम तो हम इसा उसकी बात करने गए है अब तोड़ी सी बात अपने काम की भी करें जिस तरह से अगे अपने नेड़े की है मैं इस दो तिन बातों को बता कर अपने विसे पर भी आऊंगा तोकि जो इसे आपके सामने इसलिए बताया कि यह आपके मेरे पक्षु पक्ष के नहीं है तथ्यात्मत बात है जिसमें सरकार का योगता है जिसके माध्यम से हम आगे बढ़ रहे हैं हमने आपको कहा कि अगर महाकाल का महालोग बनाया है तो महाकाल के महालोग में त्रिवेणी संग्रालय भी बनाया है जा उसी प्रकार से भगवान कृष्ण की वैष्टों परंपरा भी तो क्रश्णायन भी बनाया यह सब सासन के मात्यम से बनी चीजे इसको कोई हमने मर्जी से नहीं बनाया और उनके जीवनकाल से लेकर उनकी विवित्ता वाली सारे साहित सारी वनस्पती सारा संब्सक्राव उनको जोड करके हमारी संस्क्रति को क्यवल हिंदू-मुसल्मान नी को कि बैखना जाहिए और उसल लब्थ कराने की बात है हमारे तो ce निए अज वर्तमान के देवर में में मोदीजी के नित्रते में जिस प्रकार से मोदीजी ने भारत का मान बढाया सम्मान बढाया दुनिया भारत को जाना चाहती है दुनिया सफ्सक्रTS में दुनिया हमारे बीच में वो सारे चीज ढूंघना चाथी है सर्वे भवनतु सुखिणा सर्वेशंतु निरामया सर्वेशंतु भध्राण। मार्स्वेशंतु मा कसी तुभाग्वेशंतु हमारी सारे संस्कृति को लोग देखना समझना चाहते हैं हमारी अच्छाईयों को जानना चाहते हैं उन विश्यों को हम अपने साथ ले करके हम उनको पठ्ठीक्रम का भी हिस्सा बनाना चाहते हैं मैं आज अपने बीच में से दो चार बाते और कहूंगा यद भी मुझे मैंने मातनी अधिक जिसे कहा था कि करें तो जादा हो जाएगी लेकिन फिर भी अब इसको समापन की तरफ लाते हैं आपने सड़कों की बात कई आप अंदाज लगा लों किस ने रखा था उनने कहा था कि विट्टी वहस्त में प्रुदेश सरकार ने का जो केंद्रान से माननी अधिक जी माननी मुक्पंत्री जी मेरा निवेदर अधिक के मामले में तक फोन जान सकता कांग्रेस व्याजा कांग्रेस ने सतोत्तर में एंवीडिये के निड़ने को रागू न करके मद्वदेश की जनता का अपमान किया है मुझे इस बात का दर्वाई असुषि मंद्री सिवराज सिंगी चोहार की सरकार ने एंवीडिये के माध्यम से हमारे सारे डेम प्रुदे करें प्लीज जब उने कहा था कि नर्वदा का पानी छिपरा में मिलनी सकता है चंबल में अपनी मालवा में जा नहीं सकता है वो सारे डेम पूरे हो नहीं सकते हैं वो सारे डेम भी पूरे हुए और हब जिसके अधार पर नर्वदा जी से पूरा प्रदेश लावान भी थो कि अधार कि अधार कि अधार मत करो आप जो कोगे बिल्कुर करें बस आपका पक्षी गलत है ज्यद्र आजाओ तो और ज्यादा करें माननी बाला बच्चे जी ने कुछ से उठाया आपने का पहले केंद्र सरकार 55% 80 देती थी अब घट करके आपकी जानकारे के लिए बता दू पहले वास्तिक इस्थी 25% को घटा करके 60% इसले किया गया कि केंद्री राज्जी में राज्जी का हिस्सा केवल 32% था जबकि अब ये बढ़कर के 42% हो गया ये केंद्र सरकार ने हमारा राज्जान से बढ़ाया गम नहीं किया इसी प्र सब्सक्राइब अपनी राज्जी को तीन गुना चार गुना किया कुल मिला के राज्जी बजट का आदे से ज्यादा हिस्सा इसी प्रकार से हमारी ये बजट बढ़कर के परियाक रूप से सारी योजनाओं को पूरा करने वाला हुआ कुछ विश्य अपने बीच में आये को योजना पूरी नहीं होगी बंद हो जाएगी यह अनावस्यक डर है मानने अंजक्ष मोद है वही लाड़ली लक्ष्मी योजना से लगा करके सारी योजना पूरा को योजना बंद नहीं होगी सारी योजनाओं के लिए प्रयाक धन् किसी प्रकार से गेस कनेक्षिन की बात है ये जारी जब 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 जिसकी तारीक है उस तारीक में डलती जा रही है अब यह अलग बात है आपको जानकारी नहीं तो में जारा कि मानि मोधी जो को धन्यवाद दो जिनने कहा कि कुल चार जाती है उसमें बेहनों को भी उनने महिलाओं के लिए भी रखा है महिला, युवा, करी, किसान, अब आप उसमें महिला ससक्ति करें की योजना में कानून बना रहा है अब आपके लोग तो भार काला लेके भूम रहे दिल्ली में मेग्या करूँ अब उनको समझाओ कि भाई आप उनके लिए हम सब तयार है अगर आप इनानी में पिस तयार हो तो मैं आपके साथ खड़ाओं पहनों के लिए जो बहतर हो सकता है यह सश्वी प्रदान मंतिर नरेंद मोजी जी के नेकर आप से बाद की साथ इससा में आगे बढ़ रही है अब यह आपके कर लेंगे तो प्रदात भूर भी मुका मिलेगा डबल इंजन सरकार का चमतकार क्या होता बताना चाहूंगा कि मद्वदेश से बीमारू राज्य का कलंग खटा पांच लाग किलोमेटर से अधिक लंबाई की चमचमाती सड़के अगर बनी है तो केवल डबल इंजन सरकार के करण बनी हमारी विqास दराज 16% से ज़्याद हो गई है तो केवल मोधी जी की सरकार के करण से हुई यह हमारा सोवा किये प्रतिवक्ति एक ला आए एक लाग चालीष लयार से हघिक अगर हुई है तो उसमें एक मात्र करण मन्य सिंस्थे में मोंधी जिए का और एक एक अपने कहा इतो सब्सक्राइब करें की मोर्चा-प्रुसौन अज आज्ये सकता हो के मैं आज आज आपको गैरेटी युटार पना सिंस्थन हो amounts हम कराएंगे और किसी को बाल वराबर तकलीव नहीं मीर किसी बीकास का कोई कांप्रमाइज नहीं करें माननी अध्यक्ष मोदय विशे तो बहुत लंबे है और बहुत सारी बात करना लेकिन तुकी सबाचार का समय हुआ है आज हमारा अपना इस सदन का इतर से समारोप का समय आया है मैं आज आपने सारे वरेश्टों का सारे मित्रों का जिनने सक आपने कल कोड किया था में कांग्रेस पार्टी को धन्यवाद देता हूं जिनने यह हमारे सामुई नेत्रत करके एक अच्छी परंपरा इस्तापित की है कि सदन के नेता सर्वानुमती से बनना चाहिए और इसी प्रकार से चर्चाय भी सब होना चाहिए मुझे इस बात की प्रसंदता है मैं आपको धन्यवाद देना चाहूँगा बीज में टोकाटा की तो चलती है लेकिन स्वस्त आलोचनाओं का युक्रम जारी रहे इससे कोई मना नहीं हमारे मन भेद नहीं होना चीए मतबेद हो सकते हैं सरकार की आलोचना करने का आपको अधिकार है आप जर देकिन धिरे दे कदम बढ़ाएगी और थाकत पाएगी आपका सबका सक्री सहोग मिलता रहेगा इसी अफेक्ट्षा के साथ मानने अध्यक्ष महद है बहुत बहुत धन्यवाद बहुत धन्यवाद धन्यवाद जी मैं समस्ता हो राज जिपाल के अविवासन के उत्तर में प्रस्ताओं में जितने संसुदन प्रस्तुत हुए उन पर एक साथ मत ले लिया जाए प्रस्त यह है कि मत जो माननी सदर से संसुदनों के पक्ष्म हो क्रप्या हां कहें जो माननी सदर संसुदन के विपक्ष्म हो क्रिपय ना कहें ना की जीत हुई ना की जीत हुई समस्ता प्रेस्ट यह है कि राज्यपाल जी ने जो अर्वासण दिया उसके लिए बादब्रदेश विदान सभाक के इस सत्र में संबेश सदसिका अतियंत क्रतग हैं जो मानिश सदसित प्रस्ताओं के पक्ष्म हो वो क्रत्या ना कहें हां की जीत हुई हां की जीत हुई प्रस्ताओं स्विदान सभा का प्रस्तम सत्र अप्समाप्ति के ओर है इस सत्र में चार बैठके हुई जिसमें नाव निर्वाचे सदस्यों ने सपत ग्रेण की एवं अद्देश का निर्वाचन हुआ तथा मुख्य प्रत्यपक्षि दल और नेता प्रत्यपक्ष की गोश्णा की गई संभिदान की अपिक्षा के अनुसारी सत्र में राजपल महुदय का अभिवासन हुआ एवं क्रितिक देग्यापन प्रस्ताव पर चर्चा हुई अद्देश के रूप में यह मेरा पहला सत्र था जिसमें मैंने आप सभी की अपिक्षा के अनुसारी सदन के संचालन का प्रेद्न किया है एवं सभी को अपनी बात रखने का यथा संभव अवसर दिया है यह पवित्र सदन प्रजातंतर का मंदिर है इसमें प्रदेश की जन्दा का विस्वास और आसाइं पल्लवित होती हैं इस मंदिर में जनकल्या की धारायन निकलें और जन जन तक तोँचें हम सभी इस उद्देश की पूर्ती के लिए आये हैं चाहे हम किसी भी दल से हो इस लक्ष की प्राप्ति और पूर्ती के लिए पक्ष और प्रत्पक्ष दोनों को पूरक बनकर एवं सहें सूरता और सामज़सी के साथ अपने कर प्रतब्यों एवं भूमिका का निर्वा करना होगा दलों में बैचारिक बिनता होना स्वाबविक है लेकिं इसमें मनवेद कटता और असे सुनता का कोई इस्थान नहीं है संसधी लोगतंद्र भी तभी जीवन्त होता दिखाई देता है जब विधायका में पक्ष भीपक अपने अपने दाहित्तों का निर्भाण अपने अपने तरीके से करते दिखाई देते हैं यह बात हमें आश्वस करती है कि संसधी विवस्था से अन्य कोई बहतर पढ़ाली नहीं है क्योंकि इसके मात्यम से समाज के अंतिम छोद पर खड़े व्यक्ति की भी चिनता की जा और मुकर्ता से उठाएं हम इस बात पर भी गर्व कर सकते हैं कि मदवर्देश विदान सभा की गौरबशाली परंपराएं रही हैं जिने इनकी पूरवर्ती सदस्यों ने अपने कार बेवार से सब्रद किया है सोलवी विदान सभा में उनसर्च सदस्यों से पहली बार चुनकर आए हैं उन्हें प्रारम में यहां का माहौल कारिपणाली सर्था नहीं लगेगी किन्टवे संसदी पुस्तकों के अध्या निर्वंबरे सदस्यों के मारदर्सन से अपनी संकाय परिसानिया दूर कर सकते हैं विदान सभा सचिवाले के अधिकारी करमचारी आपकी सायता के लिए सदेब तक पर रहते हैं आप उनकी मदद भी ले सकते हैं नव निर्वाचिस सदस्यों के सिक्षन प्रेश्चिशन के लिए सीगर ही प्रवोधन कारिक्रम भी आयोजित होगा इस लगू सत्र के सुचारू संचालन के लिए मैं माननी मुख्यमत्री जी, उपु मुख्यमत्री दोय, माननी नेता प्रितपच, सभागत तालिका के सभी माननी सदस्यों, प्रिंट और इलक्टोनिक मीडिया से जुड़े महानुवावों, प्रमुक सचे विदान सभा, विद प्रदेश वात्सियों को क्रिस्मस और नव वर्ष की शुप कामनाई देते हुए, उनकी और प्रदेश की समरधी, खुशाली की कामना करता हूँ, अगले सत्र में हम पुना सम्वेथ होंगे, धरने बाद, मुख्यमंद्री, सत्र समापन भाषण में, बेले तो सबसे पहले आपका, खास करके आपने पूरा हमको मुखा दिया, और ये अनुकुल महोल बनाया, आपका अभार मानता हूँ, मेरे मीत्र कांगरेज के वरिष्ट नेता, नेता पतिपक्ष, उमंग सिंगार जी, सहयोगी उपुमुक्त के मंत्री गण, माननी जग्दीज जी, माननी राजिन सुकला जी, हिमारे सभी वरिष नयताग Rings पक्षन नतागर चांघ के सभी सदस्य सभा पति तालिका के सभी माननि सदस्य उधrenchedजइड प्रमुक सची विदान सभा अन्य अधिकारी करमचारी कुरौक्षा करमी अकżenμि चरूरेप्ध मेडिया फ्रीटानिक मेडिया और अन्य सबी बंधूँ का रधे से आभार मांता हूं बहुत बहुत धन्य बाद नेता प्रदिपश्च मानि अद्रेख्ष मोदे तो मैं आपको धन्यवार देना चाहता हूं कि एक काफी गंबीर भीर घंबीर अद्रेख्ष में मिले माने मुख्यमंत् conversions को धन्यवार्ण देना चाहता हूं कि एग जन वे पूरी कहानी पे सुनाए उनमें ग्यान भी ग्यान I you अगर को सब कर द सभी हमारे मुख्यमंति दोनों उनको में दन्यवार्ण स्यर से देना चाहता हूं सब घराद सवा के सवा के वरीज मेरे साथी सभी को सदैसे दन्यवाद देना चाहता हूँ अधिकारी तिरिगा में सभी अधिकारियों को मीडिया विदान सवा के कर्मचारी अधिकारी सब को सदैसे दन्यवाद देना चाहता हूँ इसी सोवाद में हमारा साथ चलते रे, जन्ता की आवाज उम लोग करते रे हो उसमनिने उन्हें उन्हें निवाद माराश्ट गान के लिए उन्हें लोग खड़े हो तो जन्हें लोग मि आवाज नवाज करते रे, जन्हें लोग करते रे, इसी सिंदो खड़े हो तो आवाज जन्हें, जन्हें लोग करते रे हो तो जारहे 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 विदान सबागी कार्यवाई अदेशित काल के लिए इस्टुखाट